दोस्तों हालही में मिली जानकारी के मुताबिक भारतिय टैनिस प्लेयर सानिया मिर्जा और पाकिस्तानी क्रिकेटर शोईब मलिक का तलाक हुआ है। उन दोनों का एक बेटा भी है जिसे लेकर सोशल मीडिया पर खूब बहस चल रही है। एक का कहना है कि पाकिस्तानी पिता की संतान को भारत की नागरिकता मिलना खत्रे से खाली नहीं जबकि दूसरा इसका उल्टा सोचता है। आप लोगों को तो पता ही होगा कि सानिया मिर्जा ने टेनिस में भारत का नाम बहुत उपर पहुँचाया है लेकिन साल 2010 में उन्हें काफी गुस्से का सामना भी करना पड़ा था। ये वो वक्त था जब सानिया ने पाकिस्तानी क्रिकेटर शोईब मलिक के साथ शादी की थी। 14 साल बाद ये शादी आधिकारिक तोर पर अब तूट गई है। इस वीडियो में हम जानेंगे। चलिए जानते हैं सानिया के बेटे एजहान का फिलहाल क्या सिटिजन्शिप स्टेटस है। फिलहाल एजहान का मामला काफी उलजा हुआ है। अभी वे अपनी मां के साथ दुबई में गोल्डन वीजा पर रह रहे हैं। के लिए ही खेलती रही। यहां तक कि उनके बच्चे का जन्म भी भारतिया अस्पताल में हुआ है। इस तरह से देखे तो इजहान खुदी भारत का नागरिक कहला सकता है। अगर सानिया चाहें तो आपको बता दे की पाकिस्तान ने नागरिकता देने से साफ मना कर दिया था। दरसल इजहान के जन्म के बाद पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी, Federal Investigation Agency ने कहा था कि अगर वो बच्चा भारतिया नागरिकता लेगा तो उसे पाकिस्तान का नागरिक नहीं माना जाएगा। यहां बता दे की पाकिस्तान में दोहरी नागरिकता रखने को कानूनी मान्यता है। बहुत से लोग दो पासपोर्ट रखते हैं, जैसे एक पाकिस्तान और दूसरा किसी बड़े देश का। लेकिन पाकिस्तान का ये एग्रिमेंट भारत के साथ नहीं है। मतलब अगर कोई भारतिय नागरिक के साथ पाकिस्तानी पासपोर्ट भी रखना चाहे तो ये संभव नहीं। चलिए जानते हैं, भारत में दोहरी नागरिकता को लेकर क्या कानून है। आपको बता दे कि अगर कोई इंडियन दूसरे देश का पासपोर्ट लेना चाहे तो इसके लिए उसे भारतिय नागरिकता छोड़नी होगी। यानि ए जहान को अगर यहां का नागरिकता चाहे तो वे किसी और देश की नागरिकता नहीं ले सकता। उनके जन्म के बाद शोड़नी कहा था कि उनका बेटा ना तो भारत का नागरिक होगा ना पाकिस्तान का। तो शायद इससे उनका मतलब UAE से रहा हो। या हो सकता है कि गोल्डन पासपोर्ट के अलावा इजहान को वहीं की स्थाई नागरिकता दिलवा दी जाए। फिलहाल ये स्पष्ट नहीं है कि बच्चे को कहां की नागरिकता दी जाएगी या उसके पिरेंट्स क्या सोच रहे हैं। ऐसा भी हो सकता है कि उनके पास किसी और देश की भी नागरिकता हो। चलिए जानते हैं भारत में किसे नागरिकता मिलती है। 26 जनवरी 1950 के बाद भारत में जन्मा कोई भी व्यक्ती जन्म से भारतिय नागरिक है। एक और नियम भी है। इसके तहट एक जुलाई 1987 के बाद भारत में पैदा हुआ कोई भी शाक्स भारतिय नागरिक है अगर उस दोरान उसके पेरेंट्स में से एक भारत का देश में जन्न न लेने पर भी नागरिकता मिल सकती है अगर जन्न के समय माता या पिता में से कोई एक भारत का नागरिक हो लेकिन पेरेंट्स को बच्चे के जन्न के एक साल के भीतर इंडियन एमबैसी में इसके लिए रजिस्ट्रेशन कराना होता है रजिस्ट्रेशन के जरिये भी सिटिजन शिप मिलती है इसकी कई शर्ते हैं जैसे कम से कम साथ सालों तक भारत में रहना Commonwealth nation के रहने वाले भी Indian citizen हो सकते हैं अगर वे भारत में रहने लगे तो आपको बता दे कि देश में विले होने पर भी नागरिक्ता मिल सकता है अगर कोई दूसरा देश भारत से जुरना चाहे या भारत में कोई नया भूभाग शामिल हो जाए तो वहां के रहने वाले अपने आप भारतिया माने जाएंगे मसलन साल 1954 में पुर्दुचेरी का देश में विले हो गया और वहां के रहने वाले भारतिया कहलाने लगे और एक बात आपको बता दे कि जरूरत पढ़ने पर नागरिक्ता चीनी भी जा सकती है अगर कोई दूसरे देश का पासपोर्ट लेना चाहेगा तो उसे भारत का नागरिक्ता चोड़नी होगी तब उसे किसी दूसरे देश की नागरिक्ता प्राप्त हो सकती है इसके आलावा अगर ये साबित हो जाए कि कोई व्यक्ती ने भारत में अवैद तरीके से इंत्री ली है और नागरिक्ता पाई है तब भी उसकी नागरिक्ता चीनी जा सकती है और देश विरोधी गति विधियों में शामिल होने या आतनकवाद फैलाने पर भी नागरिक्ता निरस्थ हो सकती है इसके साथ ही कोई भी ऐसा काम जिससे सम्विधान या मूल अधिकारों से छेड़ चाड़ होती हो तब भी सिटिजन्शिप शीनी जा सकती है जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को इस तरह की वीडियो मिलती रहे